Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Guys, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं और आपकी उत्तराखंड एलटी की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही है। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम उत्तराखंड एलटी एसएसटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसी क्रम में हमारे हिस्ट्री के दस वीडियो आ चुके हैं। गाइज, यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइएगा, वहां पर आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। और अब हमारी जो दूसरी टेस्ट सीरीज चल रही है वो है Economics की। Economics के तीन वीडियो अभी तक आ चुके हैं, यदि नहीं देखें तो आप वहां पर जाइए, प्लेलिस्ट पर आपको मिल जाएंगे। आज का ये चौथा वीडियो है और इस वीडियो के अंदर भी हम Economics के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आए तो जरूर वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का अपना ये वीडियो। देखिए, पहला प्रश्न है हमारे सामने, नरसिम्हन समिति ने किस संबंध में सुझाव केंद्र सरकार को दिया था? चार ऑप्शन है, उच्च शिक्षा सुधार समिति, कर संरचना सुधार समिति, बैंकिंग संरचना सुधार समिति, पंचवर्षीय योजना के क्रियान्वयन सुधार समिति। आप प्लीज अपना स्कोर जरूर बताइएगा, आपके बीस में से कितने नंबर आ रहे हैं, जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। तो गाइज, ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका आंसर हो जाएगा सी, बैंकिंग संरचना सुधार समिति। अगला प्रश्न है, लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? Union Bank of India, State Bank of India, Bank of Baroda या पंजाब नेशनल बैंक। तो यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा डी, पंजाब नेशनल बैंक। अगला प्रश्न है हमारा, अनुसूचित बैंक एक ऐसा बैंक है जो राष्ट्रीयकृत हो, राष्ट्रीयकृत नहीं हो, दूसरे देश में स्थापित हो या आरबीआई की दूसरी अनुसूची में शामिल हो। तो यहाँ पे आंसर रहेगा हमारा डी, आरबीआई की दूसरी अनुसूची में शामिल हो। अगला प्रश्न है, दो हज़ार सात में यूटीआई बैंक का नाम बदलकर कर दिया गया था। HDFC bank, IDBI bank, Centurion bank या फिर एक्सिस बैंक। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, एक्सिस बैंक। यूटीआई का नाम बदल करके एक्सिस बैंक कर दिया गया था दो हज़ार सात में। अगला प्रश्न है, बैंक दर वह दर है जिस पर एक बैंक पब्लिक को उधार देता है, आरबीआई पब्लिक को उधार देता है, आरबीआई वाणिज्य बैंकों को उधार देता है, भारत सरकार अन्य देशों को उधार देती है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पर सी, आरबीआई वाणिज्य बैंकों को उधार देता है। बैंक दर वह दर होती है जिस पर आरबीआई वाणिज्य बैंकों को उधार देता है। ये प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। अगला प्रश्न है हमारा, आरबीआई के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? भारत में आरबीआई बैंकों को प्रतिभूति बाजार का विनियामक है। आरबीआई ने अठारह सौ सत्तर से कार्य करना प्रारंभ किया। भारत में आरबीआई स्वयं सहायता समूह का नियंत्रण करता है। आरबीआई भारत की विदेशी मुद्रा आरक्षितियां रखता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, आरबीआई भारत की विदेशी मुद्रा आरक्षितियां रखता है। अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रा एवं साख का नियंत्रण किया जाता है सीबीआई द्वारा, आईडीबीआई द्वारा, आरबीआई द्वारा या फिर एसबीआई द्वारा। तो यहाँ पे हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, आरबीआई के द्वारा।
भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? केंद्र सरकार, भारत का औद्योगिक वित्त विभाग, भारतीय रिजर्व बैंक या फिर भारत का औद्योगिक विकास निगम। तो गाइज ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका आंसर हो जाएगा सी वाला, भारतीय रिजर्व बैंक। भारत में जो मौद्रिक नीति बनाने का कार्य करता है वो करता है भारत का रिजर्व बैंक। अगला प्रश्न है हमारा, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? योजना आयोग के द्वारा, वित्त आयोग के द्वारा, आरबीआई के द्वारा या फिर व्यापारिक बैंक के द्वारा। तो आंसर रहेगा हमारा सी, आरबीआई के द्वारा, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा मुद्रा आपूर्ति नियंत्रित की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत में ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष कार्यक्रम को क्रियान्वित करने वाली मुख्य संस्था कौन सी है? नाबार्ड, राज्य सहकारी बैंक, आरबीआई या एसबीआई? तो यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा ए, नाबार्ड। अगला प्रश्न है, भारत में दशमिक मुद्रा प्रणाली शुरू की गई थी वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में, वर्ष उन्नीस सौ पचपन में, वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में या फिर वर्ष उन्नीस सौ साठ में। तो आंसर रहेगा हमारे यहाँ पर सी, उन्नीस सौ सत्तावन में। अगला प्रश्न है, ग्रामीण बैंकों की कार्यकारी समूह की सिफारिशों के फलस्वरूप शुरू में पांच ग्रामीण प्रादेशिक बैंक स्थापित किए गए थे वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ पिचहत्तर में या फिर उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो आंसर रहेगा हमारे यहाँ पर सी, उन्नीस सौ पिचहत्तर में। अगला प्रश्न है, फेडरल रिजर्व निम्नलिखित में से किस देश का एक वित्तीय संगठन है? यूएसए, ब्रिटेन, जर्मनी या ग्रीस? आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर ए, यूएसए। अगला प्रश्न है, भारत में निजी क्षेत्र का बैंक निम्नलिखित में से कौन एक है? Indian bank, Kotak Mahindra bank, IDBI bank या फिर केनरा बैंक? तो आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर बी, कोटक महिंद्रा बैंक। अगला प्रश्न है, हमारे देश में बैंकों द्वारा सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए घरेलू सावधि जमाओं को स्वीकार किया जाता है? तीन वर्ष, पाँच वर्ष, सात वर्ष या फिर दस वर्ष? तो यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा डी, दस वर्ष। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय को स्वीकृति देता है? कोई भी राष्ट्रीयकृत बैंक, विनिमय बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक या फिर वित्त मंत्रालय? तो आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर सी, भारतीय रिजर्व बैंक। अगला प्रश्न है, भारत में ट्रेजरी बिल बेचे जाते हैं आरबीआई के द्वारा, राज्य सरकारों के द्वारा, व्यापारिक बैंकों के द्वारा या सेबी के द्वारा? तो गाइज यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा आरबीआई के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत में व्यापारिक बैंकों की देनदारी के घटकों में निम्नलिखित में से सबसे महत्वपूर्ण कौन है? सावधि जमा धनराशि, मांग जमा धनराशि, अंतर बैंक देनदारियां या फिर अन्य उधार? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, सावधि जमा धनराशि। अगला प्रश्न है, अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूति पत्र को क्या कहा जाता है? शेयर, डिबेंचर, म्यूचुअल फंड या ट्रेजरी बिल? आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर डी, ट्रेजरी बिल। अगला प्रश्न है, 1969 में निम्नलिखित में से किस बैंक का राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ था? Punjab National Bank, Bank of India, Bharatiya State Bank या बैंक ऑफ बड़ौदा? आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर सी, भारतीय स्टेट बैंक। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बैंक या वित्तीय कंपनी नहीं है? ABN AMRO, HSBC, Lufthansa या बीएनपी पारिबास। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी, लुफ्थांसा। लास्ट प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस संस्था का संबंध आवास ऋण देने से है? आरबीआई, एसबीआई, आईबीए या फिर एचडीएफसी। आंसर रहेगा हमारा यहाँ पर डी, एचडीएफसी। तो गाइज आज के Economics के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किए हैं। आई होप आपने ये वीडियो कंप्लीट देखी होगी और इसी तरह की वीडियोस चैनल पर आती रहेंगी, तो आप चैनल के साथ जुड़े रहें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।